Winners are not people who never fail. Winners are those who never quit. इसलिए आपके जिन्देकी में अगर हार भी आए, तो हार मानकर बैठ मत जाईएगा. कोशिश करते रहिएगा और आपने सुना ही होगा कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो हार आपके जीवन से एक नई दिन जरूर दूर हो जाएगा. आपको नए experiences मिल जाएंगे और नए तरीकों से आप जीत का रास्ता तै कर लेंगे. मंधन में आज मैंने जिन्हें आमंत्रित किया है, वो एक आर्से से बहुत अच्छे कारे कर रहे हैं. अच्छे कारे मतलब फिल्मों में, सीरिल्स में, वेब सेरीज वे, उनकी बहुत टान पॉलोइंग है, जो कि उनके एक काम की दिवानी है. अभी हाल फिल हाल में उनके एक वेब सेरीज आ रहे हैं, दहाल. और लोग उसे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हूं कि काम को बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है आपने उन्हें सेकरिक गेम्स में देखा है और अगर आप डीडी के ज़वाने के हैं तो आपने उन्हें अफलातून में देखा होगा और मिला में देखा होगा फिर कुछ मुवीज हैं जैसे मुद्दा, The Issue, 1971 फिर लव होसलों ऐसे अंगिनत फिल्मों में आपने उने देखा होगा वेब सेरीज में देखा होगा, सीरियल में देखा होगा मैं यहाँ बात कर रही हूँ अपने नाम से मेल खाते होगे एक नाम के बारे में नाम है उनका योगी सिंहा जी सिंहा जी, जैसे मेरा योगिता सिंह है उनका है योगी सिंहा बहुत स्पेशल नेम है उनका, उनसे जरूर में बात करूँगी इस बारे में उनसे हम इसलिए भी बात करेंगे युकि वो सिर्फ एक आक्टर नहीं है वो स्क्रीन राइटर भी है उन्होंने बहुत खूब सुरत फिल्मे लिखी में जिने आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं लव होस्टल जो ये एक फिल्म है वेब सिरीज है आपने उसे देखा होगा और काफी ज़्यादा नाम कमाया था वेब सिरीज में लोगों ने बहुत पसंद किया था गुडगाओं के नाम से भी उन्होंने बनाया था उसको भी लोग बहुत पसंद कर रहे हैं तो आज हम उनसे तमाम मुद्व पर बात करेंगे उनके अक्टिंग करियर को लेकर बात करेंगे उनके स्क्रीन प्ले को लेकर करेंगे और अगर आप में से कोई ऐसा है जो कि चाहता है फिल्म इंडस्ट्री में आना अपनी पैट बनाना तो आप अपने लिए कुछ टिप्स भी पूछ सकते हैं क्योंकि उन्होंने थियर्टर्स भी बहुत सारे किये हुए उनके थियर्टर बैग्राउंड की वज़े से ही वो बहुत ही सशक्त रूप से अपने अभिने को अदा करते हैं और लोग उनके दिवाले हो जाते हैं यहां उनको एक मैं रिक्वेस्ट भीजते हूँ और योगी से हम करते हैं बाते हैं नमस्ते, वेल्कम कैसे आप? मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ हेडफोन में आवाज कम आ रही थी क्या? हाँ, शायद कुछ नहीं हुआ मैं जोर से बोल देती हूँ और जोर से बोल देती हूँ आपको आवाज आ रही ही ठीक से? हाँ हो गया, मैं आप जी, मुझे आचा हैं रीमा जी ने काम ही इस तरह कां है तो उसमें काफी सारे राइटर्स हैं उनमें से रिमा जी एक है खुद और मैं एक सीन के दोरा जब यह दाहाड हमने लोगडाउं से पहले शुरू किया था और और हम ठंड में हम राजस्थान जैसी जेगे फिल्मा रहे थे और क्योंकि मैं उसमें किरदार अभी मैं इमोशनल हो गया हूं जैसी दलित मेरे इसमें आया तो जो है वो किरदार उसके पास कुछ चदर नहीं थी उसके पास कोई किसी तरह का स्वेटर नहीं था तो एक साधान से कुर्टे पाजामे में वो जो है वो कर रहा था और वहां ठंड भी लग रही थी वैसा तो रिमा जी ने मुझे था है यार शॉन वह ले लो नहीं नहीं मैं थोड़ा सा यह मेरे चैरेक्टर पर जा रहा है और मैं रखनू ऐसी चीज को अब थोड़ा सा ओवर हो जाएगा मैंने एक सीन के दर्मिया मेरी और सोहम शाह जी की जो मेरे को एक्टर है हमारा सीन जड़ा लंबा खिच गया तो अच्छा मेरी माजी बीच में आई और उनने का ऐसे तो फिर कट हो गाई नहीं और आप लोग बात ही करते रहोगे मैंने का देखो मेरी बहन कोई हुई और मै दो मेने से अपनी बहन को ढून रहा हूँ इनके हर सवाल का जवाब मेरे पास है कि जितने सवाल करेंगे मेरे पास इनका जवाब है क्योंकि मैं तो अपनी बहन फोज रहा हूँ तो रिवाजी ने का स्वरी होगी आप जो है बिल्कुल सही बोल रहे हो लेकिन अभी फिलाल हमें जो है आप अपना रखो और यह अपना रखेंगे उतना ही रखते हैं तो मैंने का आपको सुरी बोलने की जरूरत नहीं है तो आपके तलास रहेते हैं चीजों को तो में आपकी तलास से ही तलाश में था उनको बड़ा अच्छा लगा आज देखने अब आगे के साथ काम करने का सेंद हो है अपने आप में एक बया करती है कहानी आज आपने गुलामी फिल्म अगर देखी होगी तब से बॉलीवर्ड दिखाता आ रहा है राजस्थान की तरासदी दलिट लोगों को देखी मैं दलिट पे ज्यादा नहीं जाओंगा मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैंने एक स्टोरी लिखी थी रमत गमत और द्रिश्यम ने वह फिर्म में प्रोडूस की थी शॉट फिम थी बहुत सारे अवार्ड लिए उसमें उसमें ये किसा था कि एक अम्वीर है दोस्त और एक गरीब दोस्त तो और जो घरीब दोस्त था वो दलिट थ और मेरे साथ अजीत ने लिखी भी वो फिल्म अजीत पाल से बहुत अच्छे डिरेक्टर है बहुत बढ़िया फिल्म लेकर है और वो गुजरात से हैं लेकिन सरदार है और उस टाइम पे वो कैसे यहां पर रिफुजी काइंडी काइंड आफ ही है कि पंजाब से उनको यहां अच्छे मिलके वह फिल्म लिखी तब मुझे थोड़ा सा ठोड़ एहसास हए गलित समुधाय के बारे कि वह कहानी जब आप लिखते हैं तो आपको भुषणा पड़ता है उसके अंदर किरदारों के बारे में में सोचना पड़ता है उनके उनकी जिंदगी के बारे में कि क्या बात वाट आप जा रहते हैं तो आप रहते हैं खुछा एकर बन जाएं जल्डीं के लिए ज्टमादिन का क्या है तो मैंने जिंदकी इतने करीब से जीन यह विटा जी मतलब मैं लिखता भी था और लिखता क्या था में फोर्थ क्लास से में लिखता रहा हूं मुझे इस साथ कर लिया है बी सरस्वती शिशु मंदेर और सरस्वती बाल मंदेर इन स्कूलों में में प्राहनविक शिक्षा हुई और अला कि वारस से जुड़े हैं कभी आरस से नहीं जुडाओं उसमें क्या था कि मैं अपनी मां के साथ जा रहा हूं और थोड़ा साब गैप हो ग प्रेग लगाता है और पूरे टायर जो है उनका प्रिंट सा जाता है रोड पे और एक स्थरे का ब्याव्याद दुरगटना कुछ लिखना था मैंने वो अपना एक्टम प्रारूप जो देखा था मैंने वो सब उसमें दिखा और मुझे अवार्ड मिला है राइटिंग और फ याद होगी इतना जवाना हो गया मैं चालिस के आस्पास हूं तो वो मैं फॉर्थ और फिफ्थ की बात कर रहा हूं हमारी प्रात्ना ही शुरू होती थी सर्श्वती बंदना से ए खंस वाहनी ज्यान दायनी अंब विमल मती दे हमें बुद्धी दो और हमें जो है उसे साब आप से जो है हम अपना जीवनियापन कर सकें और विद्धा ही सब कुछ है तो वहां मैंने फिफ्थ में नेता जी सुभास किया मैंने और एश्थ आते-आते मैंने हकीकित राइप ले किया आपको अच्छा बताया है जी के बारे में बताये ना हकीकित राइजी स्याल कोट म ने चोदा वर्स की उम्र में ही उनको जो है मोत के घाट उता दिया था उनको सजा मिली थी मोत की क्या हुआ था मुगल पसाशन था और हकीकत राइजी कुछ मुगल बच्चों के साथ मुस्लिम लड़कों के साथ बिढ गए ऐसे ही क्योंकि जिब तो मरत्ते होते थे और लड़का था तो जब उनकी बात आई तो उसने बर्दाश्ट निवा और उसने फातिमा मा को और पेगंबर साहब को पता नहीं क्या क्या उसने बुरे शवर गोल दिये और ये बात परशासन से बरे बर्दाश्ट में हुई और उनको गैद कर लिया गया एक चोदा उगश् परिवर्तन के बाद भी तो मेरी मिर्ट्यों निश्चत है मुझे कभी ना कभी तो माद नहीं है तो क्यों ने अपने धर्म में ही रहकर मैं तो यह इस तरह का हमने करदार किया था अज आठी क्लास में तो आठी क्लास में उसी वक्त मेरे के संगीत अध्यापक से मेरी दोस् तो मैं तो अभी आप से गिटार सीखने आया हूं तो मुझें नगों देलिटार के साथ है ठोड़ी सी तुछावरी अधिशने थेटर करना है अभी से मैं अभी से अभी से लिगल पड़े मंप्लीं निगल पड़े मंडिया से ने दोर ऑऊ-स वार्वी आप दिल्ली के हैं कि अपके जब जिस बाल मंदिर का नाम लिया तो पुछी ऐसे मैं ने वे प्रइडाबाद में सुना हुआ है नहीं उनकी ब्रांचे थी बहुत सारी तो उसमत पे जब मैं पढ़ रहा था तो उनके कुछ फॉर्टी फॉर्टी-फॉर्टी-फॉर्टी फाइफ ब्रांचें टे लेकिन हरी नगर से मैंने नहीं किया मैंने नम्मर टू नजब बते किया तो उसके बाद हम जो है वह में अर्विन गोड साब मिले टाइम लग जाएगा गोड़ साब नहीं करेंगे मतलब स्टेज पाने का टाइम लगेगा तब तक आप चाहे पर लाओ एक्टर्स को आप रो जाके सफाई करो सेट की आप जो है देखो चीजें और वो सब करते करते फिर हमें एक लाटक मिला वुमें ऑफ सेजवान कारकुन कानपूर की ओरत भली रामकली तो उसमें हमने किया थोड़ा सा फिर हैस्वदेश दीपक जी का कोट मार्शल मिला मामूल याद मिला कितनी ब मार्शिप्स कर्टे यार इन केरो मेरे छाल से कई हजार यूजे और इसके बाद उनकी महरत है अर्विन गोड़ साब कि वह आपको उच्छान आपका सही कराते हैं हाँ आपका डिक्शन पर वह बहुत काम करते हैं आपकी ब्लॉकरी पर बहुत काम करते है फिर इसके बाद यहां जीक चुके हैं तो मेरे एके बहुत हुट हुट अपकार है रभी अब हमें थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहिए तो फिर हम अपना सनातक अपना ग्रेजिशन पीच में छोड़ा और हम हम तीन जन थे जो हम एक टिकट पर फिर हम बंगे आये मैं दीपक दोगियाल और सिमान के लिए जी और और तब से बस चली रहा है तो क्या वाट लेकिन आपने शुरुआ दू दर्शन की दिया दू दर्शन के शीरोलों का दू दू दर्शन वो भी एक किस्सा है मैं मेरे खाल तो मैंने का सर लूंगी तो लागे देगुआ लेकिन आपको मुझे काम देना पड़ेगा जब कि मैं तो दक्षक था बहुत सारे बैठे दे मां ठीक है मैं देक आता हूं योगिता जी मैं गया और मैं वो पुरानी लूंगी उसमें भुली भी नहीं थी पिता जी और मैं कै उन्होंने एक चोर का करदार दिया जिसमें एक खानेदार के लड़के की साइकल चोरी हो गई है और वहने चुडाई है और कवन मलोतरा साब उसमें इन्वेस्टिगेट करते थे डिटेक्टिव बंते थे अफलाते हैं तो दिर्शन प्याहता था रवी बार के देना क्या ब एक डेली शॉप था वो किया मैंने उसके बाद मुद्धा मिली सौरब शुकला की कलु मामा के नाम से लोग उनको जानते हैं तो उनकी फिल्म थी मुद्धा तो हमने की उसमें परशान है नवाजुदी और एरिखावेद यासा एक साउथ की हिरूं थी उसमें और अपने न पर एक गाओं की प्रिस्टूमी पर थी किस तरह जमीदार के बच्चे और गरीब बच्चे मतलब नहीं एक साथ नहीं रह सकती आप अब आप यहां पर अपने लाए तो पीड़तों का ध्यान में रखते वे जादा करा आप यहां जादा करा आप पिछले जनम का कुछ है व अब अब तक एक इंच भी जमीन हमने नहीं बेचिया है एक फेती होती है अब को बताती है आपके परिवार में पुराने जमेदारों ने बहुत सताया होगा अब कर आपके इंदर एमोशन बर के भेज़िया बगवां जी रहे बिलकुल बिलकुल और फिर हमने 1971 की और वो त किस्सा है 2005 का 2005 में यहां पाली भर गया था बॉम्मे में बाड आ गई थी और हम जो है दिली चले गए थे और हमारे दोस ने का यारे कोडिशन है प्रभार टोंग करके एक कास्टिम डिरेक्टर होती थी एक्सपार होगी बहुँ अची लेडी थी काफी अटी बटी हाइड प्रोग्राम का नाम था पैसा भारी पड़ेगा मेरे दोस्त गए ओडिशन देने ऐसी जैसे पीछी किताबे ऐसी खिड़की दी मैं खिड़की के साथ पैठाऊ ऐसे और अंदर की अवाज मुझे आ रहे है तो उनसे पूछा गया कि अगर आपको यह दसलाग रुपे मिलते तो आप क्या करेंगे इनका मैं अपनी मेहन को गुमाऊंगा स्विजर लेन लेके जाऊंगा और अपनी जो है बहुत सारे और चीजे हैं वो करनी है मुझे मैं अपने परिवार पर खर्च करोगा मुझे लगा शायद ये इंटर्स नहीं ले रहे हैं इसकी बाते हैं शायद और ये जदया है ये जीतेगा और मैंनेका फिल्मे देखने का शोक है तो डीवीडी खरी दूँगा और गर्स ये डेए खरी दूगा उस समय एजब कर दा इसका मैं अग्राव पीने तो अच्छारी झाच़ार अगर आप बूलकॉंदी नहें सत्तर हजार का और बीस-बीस के नोट थे तो बीस-बीस के नोट अगर आप एक लाक रुपे इकटे करते हैं तो उनमें चार किलो बजन होता है और उसमें पहले से बैक में कुछ ओठा वो था रिशी किष्णी आपको नदियों से चलना है आपको रसों है आपको राफ चलानी ने राफ चलाइंगे तो ap 1808 आपके तीन लाग रुपे से पही अगर आप चलवायाँ अगर राफ चल्वाएंगे ने तो आपको 3 लाग रुपे देने पड़ेगे तो ऐसे से करके मैंने 5 लाग 20,000 रुपे बचाए और यह हम पांच जन थे जिसमें साही देव धर भी थी टीवी से कुछ लोग इनो लोगमर से भी लिये थे तो उनको विचारी को भुखार भी हो गया था उस दोड़ में क्योंकि अब बादी वाला चक्कर था कभी पानी में कभी भार पसी ने फिर पानी में फिर आप वैसा करने तो मैंने 5,20,000 रुपे जीते कि वी 7,20 थे मेरे पास और एक जगह आके पानी का इतना तेज बहाओ था कि वो मुझे फैंक रहा था पानी मुझे प्छे रहा था तो मैंने क आपको बता हुआ यहां मैंने 5,20,000 शादी की और इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि 2005 में 5,20,000 की कीमत ठीक ठाक थी और फिर रिसेश्शन दिया था तो मुझे पैसा चाहिए था और मैं तो दिली से हुए और ऐसी फैमिली से हूं कटल यह मतलब आप सम्झो लव होस्टल जो मेरी जिन्दगी से जुड़ी हुई है वो कैसे कि लवस्टल में जो किरदार है एक मुस्लिम लड़का और हिंदू लड़की अब उनके पीछे खाफ लगी हुई है तो सेम में योगिता जी मेरी ऐसी दोस्तियां होती थी वालिज टाइम में या फिर स्कूल टाइम में और उनको थोड़े दिन बाद मैंन से दूर हो जाता था तो लड़कीं को लगता था कि डिच कर रहा है जैसे मुझे पता चलता था कि इनके इनका गोतर मेरे गोतर से मिलता है इनकी मा का गोतर मेरी माती गोतर से मिलता है तो कहीना कहीं शादी नहीं हो सकती तो मैं कहीना कहीं उ मुझे एक मराथी लड़की मिली मैंने का आप गोतर कहीं आडे मी आएगा और ना खाप आडे आएगी और हमने इस्कादी कर लिए आज जो है दो जार पांच से अभी दो जार थेइस हो गया देख ली क्या बात है अच्छा बहुत मजा आया जो है आपकी जर्णी सच में वाक वह काफे इंटलिजेंट है वह थोड़ा बहुत पुनर है उसके अपने बाप का गया है मा का गया है और दो ब्रीड है दिली से मैं हूं और यह मराथी है यहां से तो आप कभी अपने बच्छे को इसस्ट करते हैं आपनी बेटी को इसस्ट करते हैं कि तो पिल्मों में आ य प्रीचर थे और उनका बड़ा प्रेशर था घर से बहुत प्रेशर था किसी तरह से आदमी में जाए और एंडी एक लिए करें और यह सारे चीजे करें मैं अकेला थोड़ा सा यहां हूं थोड़ा सा कम पढ़ा लिखता हूं अपने घर में और लेकिन राइटिंग शोग थ तो उसका डिगरियों से कोई लेना देना नहीं है वो तो आप जो है अपना अपनी जिन्दी कानुभव आप उतारते हैं पेपर पेपर पे वो इसा है तो कहीं ने कहीं मैं कुछ हूं तो इसलिए मैं भी चाहता हूं कि मेरी बेटी भी आगे खुछ रहे किसी तरह का तो आपन चाजा तो एंसी पीव बंबे में हुआ सलीम साब ने डिरेक्ट किया वो उसमें जरूर इनोंने काम किया मेरे साथ के ही रहसल पे इनोंने देखा सारा शब्व तब से थोड़ा साब बोल कि है कि मुझे थेटर तो करना है लिकि मुझे फिल्म नहीं करने हैं मुझ आप पर सकते हूं बाकि उनकी अपनी उनको जो करना है उनकी तरह को फ्रेशर नहीं है आपको ड्रीम रोल है जिसे आप अभी निभाना चाहते हैं मेरा जब घरवाले चाहते थे कि मैं आर्मी अफसर बनू तो वैसा ही एक डीम रोल में उनको देना चाहता हूं कि क्योंकि परिवार में सब मतद वाइस एड्मिर तक गए हैं परिवार में अच्छा हमारे जीजा जी वाइस एड्मिर रेटायर हुए और जो है बिर्गेडर रेंग तो काफी है तो मैं कहीं न कहीं चाहता हूं कि उनको इस तरह काहिए कि देखिये मैंने ऐसा काम चुना है जिसमें मैं सारे किरदार कर सकता हूं तो आपके लिए मुझे आर्मी अफसर भी बन गया तो वो एक है आपको इंस्पायर कौन उसरते हैं मैं मेरे साथ मेरे पिताजी जो है थोड़े से रहे हैं शुरू से उन्हों मुझे मुझे बच्पन में मेगदूत पड़के सुनाया था और मुझे बड़ा अच्छा लगा और मेरे बड़े भाई जो है आज इस दुनिया में नहीं है बहुत कुछ सिखा के गए हैं मुझे वो भी नाटक करते थ हैं वो मुझे करते थे उनकी महफिलें जमा करती थी अपने दोस्तों के साथ तो वो एक कही ना कहीं आइडियल रहे हैं पिताजी और बड़े बाई आज बड़े बाकी तो गुरु तो बाद में मिले हैं निस्टर आंके शर्मा और अर्विंद गोर साब तो इनका तो साथ हमेशा ही रहेगा कार्या कर आप किज़ी रही है अगर आपकि जूनी में ते कोई आप कोई आप के निकाल के दूआ तो इसमेंसे jätte है के आपकी जो जर्णी रही है अगर आपकी जर्णी में थे कोई आपसे बोले कि आपको तीन इंपोर्टन लेसंस देवे लोगों को, तो आपकी वो तीन इंपोर्टन लेसंस क्या होगी? मेरी जर्णी में तीन इंपोर्टेंट मैं किसी को अध्षय अपने निकाल के दूआ तो उसमें से यह है कि बेटा और बेटी में फर्क ना करें, किसी भी तरह करें उनको अपनी मर्जी से जीने दे उनको पंक दें कि वो उड़ें साहत हैं और दूसरा यह कि भेद भाव किसी तरह का ना रखे किसी के प्रती जितनी आप बाटोगे आपकी अपनी बढ़ेगी आप दान करें और ब्लड डोनेशन में थोड़ा सा शायोग करें ब्लड बैंक करें ब्लड बैंक मैं देता रहता हूं रहता हैं मै फिमेल का होता है चार महिने का लिए के उनका एक महिने का मासिक घरमका वो गट जाता है तो उनका फ़र्ट मंत का होता है। कि आपको चार गन्टे में वापिस उतनी ही हुझा है वे प्रकोशन क्या है आपको बजन देने के लिए तो आप किसी को बचाथजार लाक मैं किसा बताऊगा यहां पे गादी तो वहां से एक महतरमा उठके आई, आप योगी हैं, मैंने कर रही, मेरे ही बच्चे को प्लेटलेट्स देने, मतलब उसने मुझे कभी देखा नहीं, एक वाइबस, एक मा उठके आई, वो मुस्लिम लड़का था, और आके कहा के आप योगी हैं, आप मेरे बच्चे को देने क्या हैं, मैंने को प्लेटलेट्स देने आए, वहां हां वही हमें पुर्णा नहीं आता है, तो हम जो है, वैसे भाव विभॉर हो गए, तो क्या बताएं, मतलब ऐसा हो गया था है, तो कैसे इनों पहचान दिया मुझे, यहां पर कितने लोग आते हैं ऑस्पिटल में, कोई कि भी आकर खड़ा हो जाएगा, और ऐसे आयड पढ़ने लगेगा, वहार को योगी नहीं हो सकता, लेकिन उसने पहचान लिया मुझे कि यह वही हैं, जो मेरे बेटे के लिए आए हैं, तो मैं लोगों से निवेदन करूँगा, आपके दर्शकों से निवेदन करूँगा, जितने भी लोग हमें अभी फॉलो कर रहे हैं, सुन रहे हैं, देख रहे हैं, प्लोड डोनेशन में योगदान ले, आप बचा सकते हैं, बहुत अच्छा मेसेज आपने दिया है, मेरा एक सवाल अभी रही गया, जो कि बहुत परस्नल होता है, युशिली, आपको किसी बात आपको कोई रिग्रेट रहता हूं तभी, रिग्रेट मैं आज शेर करता हूं आपसे, बड़े भाई के वक्तों मैं छोटा था, मंजले भाईया जब एकस्पायर हुए, तब मैं उनको बचानी पाई, ये दस जनवरी 2010 की बात है, आप पीछे जाएंगे उस दिन बहुत लो टेमपरिचर था, नौर्थ का, और वो बाहर रह गए थे, और उन्होंने मुझसे पूछा था कि तुम कहां होई होगी, तो मैंने उनको जूट बोला, मुझे नहीं मारम था कि ऐसा कुछ हो जाएगा, मैंने उनको जूट बोला कि मैं कहीं और हो, अगर मैं वो सच, वो समय वापस आ जाएगे, तो मैं वो सच बोलना चाहता हूं, कि मैं यहां हूँ, और वो शायर मेरे पास आ जाते हैं, और घड़ी टल जाती, एक कहावत है, घड़ी टले, और वरसों जीए, तो मैं उस समय को मैं किस तरह से वापस कर सकता हूं निकिन बस यही है संदेश इसमें कि जूट का कभी साहरान मत लेना कभी रिजन दुख होता है कहीं न कहीं आप ऐसे इस मोड पे आ जाओगे हमारे दादा जी बोलते थे जूट वहां बोलो कि जहां किसी आदमी की जान बस अगर आप कोट मे सजा है और आपकी गवाई से उसकी जान बच रही है तो वहां आप जूट बोल सकते हो क्योंकि मानव हत्या दो हत्या से भी बड़ा पाफ है चलिए अब जी इस गुज़र गई बात तो इसको वापस लापाना तो बहुत पूश्किल है लेकिन हम उन चीजों से सीख जरू ले सकते हैं आप से बार करके एक वात अच्छा लगा और आप यही तरकी करते रहिए और फिल्में करते रहिए लिखते रहिए तर्मों को अच्छी फिल्मेकर हैं और उनने बहुत अच्छा पेश किया है लोगों के सामने तो आप जो है उनकी धार सुने जरूर सब लोग सुनेंगे और मुझे रहता है कि आपको रिव्यूस भी बहुत सारे मिलने चुरू होई चुकिए थैंक्यू सो मच योगी जी आपको बास क अच्छा रहा है थैंक्यू नवस्ति हमें भी अच्छा लगा बस्त रहें स्वस्त रहें और बियस्त रहें थैंक्यू सब्सक्राइब